हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की video में हम जानेंगे कि गंगा स्नान का क्या महत्व है। भारत देश नदियों और मान्यताओं का देश है। यहाँ नदियों को विशेष सम्मान दिया गया है। गंगा नदी यहाँ के निवासियों के लिए माता का रूप है। यही वजह है कि गंगा को माता के नाम से संबोधित किया जाता है। इस कारण हिंदुओं के लिए गंगा स्नान बहुत महत्व रखता है। गंगा जीवन और मृत्यु दोनों से जुड़ी हुई है। इसके बिना अनेक संस्कार अधूरे हैं। गंगा नदी में स्नान करने से व्यक्ति अपने जीवन के सभी पापों से मुक्ति पाता है। गंगा नदी जिस स्थान से अपनी यात्रा प्रारंभ करती है उस स्थान को गंगोत्री कहा जाता है। गंगा नदी के भूमि पर आने के विषय में एक पौराणिक कथा है। कथा के अनुसार राजा भगीरथी माता गंगा को अपनी प्रजा के सुख हेतु धरती पर लाना चाहते थे। इसी उद्देश्य से उन्होंने बरसों तक कठोर तपस्या की और तपस्या से प्रसन्न होकर गंगा सात धाराओं के रूप में भूमि पर अवतरित हुई। इन सात धाराओं का नाम हिलानदी, पावनी, नलिनी, चक्षु, सीता और महानदी सिंधु नदी है। स्कंद पुराण, वाल्मीकि रामायण आदि ग्रंथों में गंगा जन्म की कथा वर्णित है। आगे बात करते हैं गंगा मुक्ति का मार्ग। गंगा जी में स्नान करने से सात्विकता और पुण्य लाभ प्राप्त होते हैं। भारत की अनेक धार्मिक अवधारणाओं में गंगा नदी को देवी के रूप में दर्शाया गया है। अनेक पवित्र तीर्थ स्थल गंगा नदी के किनारे पर बसे हुए हैं। गंगा नदी को भारत की पवित्र नदियों में से सबसे पवित्र नदी के रूप में पूजा जाता है। मान्यता के अनुसार गंगा में स्नान करने से मनुष्य के समस्त पापों का नाश होता है। लोग गंगा के किनारे ही प्राण विसर्जन या अंतिम संस्कार की इच्छा रखते हैं तथा मृत्यु पश्चात गंगा में अपनी राख विसर्जित करना मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक समझते हैं। लोग गंगा घाटों पर पूजा अर्चना करते हैं और ध्यान लगाते हैं। गंगा जल को पवित्र समझा जाता है तथा समस्त संस्कारों में उनका होना आवश्यक माना गया है। गंगा जल को अमृत के समान माना गया है। अनेक पर्वों और उत्सवों का गंगा से सीधा संबंध है। मकर संक्रांति, कुंभ और गंगा दशहरा के समय गंगा में स्नान, दान एवं दर्शन करना एक महत्वपूर्ण माना गया है। गंगा पर अनेक प्रसिद्ध मेलों का आयोजन किया जाता है। गंगा तीर्थ स्थल संपूर्ण भारत में सांस्कृतिक एकता स्थापित करता है। गंगा पूजन एवं स्नान से रिद्धि सिद्धि यश सम्मान की प्राप्ति होती है तथा समस्त पापों का नाश होता है। मान्यता है कि गंगा पूजन से मांगलिक दोष से ग्रसित जातकों को विशेष लाभ प्राप्त होता है। विधि विधान से गंगा पूजन करना अमोघ फलदायक होता है। गंगा स्नान करने से अशुभ ग्रहों का प्रभाव समाप्त होता है। अमावस्या के दिन गंगा स्नान और पितरों के पिंडदान करने की सदगति प्राप्त होती है और यही शास्त्रीय विधान भी है। पुराणों में एक अन्य कथा के अनुसार गंगा जी भगवान विष्णु के अंगूठे से निकली हैं, जिसका पृथ्वी पर अवतरण भगीरथ के प्रयास से कपिल मुनि के साप द्वारा भस्मीकृत हुए राजा सागर के पुत्रों की अस्थियों का उद्धृत करने के लिए हुआ था। इसी कारण गंगा का दूसरा नाम भगीरथी पड़ा। सो गाइस, ये थी गंगा स्नान से जुड़े कुछ पुरानी कथाएं। तो अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।